आज की वीडियो में हम बात करेंगे How to feel, how to look and how to be confident इसमें सबसे पहली चीज में अगर आप लगों को बता दूँ तो वो ये है कि जो confidence होता है वो inbuilt नहीं होता ये कोई talent नहीं है जो confidence होता है ये एक skill होती है जो with the passage of time हम लोग earn करते हैं, learn करते हैं इस उस चीज में हम लोग अपनी command बनाते हैं इसलिए इस चीज को mind से निकाल दें कि ये जी inbuilt लोगों में होता है ये जो बहुत confident लोग होते हैं ये पता नहीं पहले से ही इतनी training होती है इनकी नहीं ये with the passage of time इसमें कोई age limit नहीं है आप लोग इसको earn करते हैं अब बात करते हैं कि वह कौन सी पहली चीज है जो आप लोगों को बहुत जादा consider करनी चाहिए to be or to look more confident पहली चीज की तरफ बात करते हैं आप लोगों को सर्फ ये बता दूँ कि हमारी कोई ना कोई language होती है जिसमें हम अपनी कोई feelings या कोई अपनी बात करते हैं इसी तरह हमारी जो body language होती है या body posture होता है वो बहुत कुछ express करता है लोगों के लिए तो इसलिए comfortable बैठे हैं लेकिन अपनी कंदों को जुका के नहीं अपनी कंदों को पीछी की तरफ straight रखके बैठे और बिल्कुल भी हम नहीं डालना आप लोगों ने और अपने face को जो है थोड़ा सा upward tilted रखे और बिल्कुल आप लोग easy position में बैठे अगर आप बैठ रहे है तो आप तब भी बिल्कुल सीधे खड़े हो के चाले हैं या बिल्कुल आप लोगों का एक फोड़ा body posture होना चाहिए जो और रिप्रेसेंट करें कि यह बन्दा बिल्कुल डल सा नहीं है यह बहुत confident बन्दा है तो पहली चीज़ यह है कि आप लोगों ने अपनी standing position हो बिल्कुल straight रखनी है sitting position जो है वो आप लोगों ने बिल्कुल comfortable रखनी है दूसरी चीज़ के बार में बात करते हैं अगर आप लोग थोड़े से shy हैं तो आप लोगों को इस पर थोड़ा सा काम करना पड़ेगा और वो यह है कि eye contact eye contact बहुत बहुत जादा जरूरी है ज बिल्कुल आप लोगों करना बिल्कुल confident होगे अपने आपकी अपनी जो position है अपने बिल्कुल तंथे रखने है जब आप लोगों का first body posture ठीक हो जाता है उसके बाद आप अगली चीज़े automatically adopt करना start कर देते हैं तो try करें कि आप लोग जो है वो eye contact कर सके और बिल्कुल बिल् करते हैं तो सबसे अचा तरीका यह है कि अपने सामने एक शीशा ले उसमें खुद से आँखे मिलाए और अपना जो फिर है eye contact का उसको सबसे पहले अपने अंदर से बाहर निकालें और खुद को बताएं कि आप इसकी काबिल है कि आप किसी से भी eye contact करके easily बात कर सकते हैं त किसी पर इतना effective नहीं होती है लेकिन जब भी आप कोई बात कर दें हैं उसका जो भी expressions बनते हैं उस expression के साथ बोलने की कोशिश करें मिसाल के तो पर अगर आप खुश हैं तो अपनी wise आवाज को उसी हिसाब से रखें अगर आप sad हैं तो उसी हिसाब से रखें या जिस तरह कोई भी आप लोग कोई भी conversation चल रही है उसी के हिसाब से अवाज को उसी के हिसाब से expressions या tone देने की कोशिश करें चोती चीज जो है वह बहुत इंट्रस्टिंग है और वह यह है मेक यूर हैंड विजिबल अच्छा मेक यूर हैंड विजिबल smoothly लेकिन broadly अच्छा यह किस त अगर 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 आप लोगों की बात आप लोगों की जो आदेंस है वो सुन सके और उसको अब्सॉब कर सके तो नेक्स टायम से आप लोगों ने ट्राय करनी है कि smoothly लेकिन broadly ट्राय तो मेक यूर हैंड विजिबल पांच्वी बहुत बहुत जादा इंपॉर्टन चीज है आपका walking style don't drag your feet don't walk slow don't walk too fast try करें कि एक moderate चाल रखें और वैसे ही चलें आप लोग फास चाल जो चलते हैं जो जड़ा तेजी से चलते हैं वैसे भी चल सकते हैं लेकिन प्लीज अगर आप लोग अपने पाउं ड्राग करके चलते हैं जो रगर के चलते हैं ना समीन के साथ उ जो आपके पीछे लोग बैटे होते हैं वो आपके कुमेंट लास्मी करते हैं आप लोगों की पुरी परसनालिटी को वो डंब कर देती है चीज़ बिल्कुल खतम कर देती है तो ट्राइ करें कि जब भी आपका walking style जो है वो बहुत अच्छा होना चाहिए आप लोगों की hands क अच्छा होना चाहिए वो नॉर्मली होता है कि अगर आप लोगों की बाजो की जो मूवन है वो नाच्रल रहे होते हैं उसी को रहने दे लेकिन ट्राइ करने कि बहुत ज्यादा स्लोस्तियां विल्कुल जिग-जग फॉर्म एक से लोग चाहरे होते हैं तो ऐसे ना करें आ अगर आप लोग स्कूलिंग लेवल पे हैं या कॉलेज लेवल पे हैं या या उनिवर्स्टी लेवल पे हैं तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगी कि आप लोग ज्यादा से ज्यादा पार्टिस्पेट करें पॉब्लिक स्पीकिंग में अगर आप लोग कोई वो और कम हो सके हमें अक्सर कहा जाता है कि अगर आप लोग कॉन्पिडेंट फील नहीं कर रहा है तो आप शीशे के सामने खड़े होगे तो फिर उसको प्रैक्टिस करें अगर आप लोग इंग्रेजी नी बोल पा रहे हैं इंग्लिश में बात नी कर पा रहे हैं तब भी क्यों करहा जाती है , यह बात किस स्बसे बड़ा फिर्ट होता है वो हमारे यहां पर होता है अगर आप ने अपने दिमाग से फिर्टन कोल भी और क्या करें तब आप लोग अपनी हर लयफ फील्ड में बहुत ज़ादा कामयाभ होsकतैं अभी तक लोग ने जो बात की है कोशिश किजिए आप लोगों का बहुत ज्यादा इन्हांस कर देगी थर्ड चीज जो है वह है कि अपने हाथतों को बहुत ब्रॉड लेकिन वर स्मूदली इनको विजिबल रखिए अपनी वाइस में एक्सप्रेशन लाइए और जहां पर ज़रूरत है टॉन को उसको चेंज कीजिए पांचरी चीज़ जी है जी के अपना जो वाकिंग स्टाइल है उसको चेंज कीजिए उसको इंप्रूव कीजिए खुद से प्रैक्टिस कीजिए और लास्ट बर नॉर्ट लीस्ट के अपनी जो पब्लिक स्पीकिंग है उसको इंप्रूव करने की ट्राइ कीजिए और जितना जादा हो सकता है अपने अंदर के फिर को बाहर निकालिए और अगर आप लोग फिर भी confident feeling करते तो एक पूरा wall mirror लगवाईए और उसके सामने इन चीजों को practice करना स्राइब कीजिए तो जी आज की वीडियो में बस इतना ही आई होप आज की वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी पसंद आई है तो इससे लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अपना बहुत सा क्यार रहे किएगा मुझे दीजिए इजाज़त अला हाफिस